मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगी। मित्रों, वर्ष 2024 में aja Ekadashi kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है, पूजा करने का शुभ मुहूर्त कब है, पूजा विधि क्या है और एकादशी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, भाद्रपद मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि के दिन अजा एकादशी मनाई जाती है। अजा एकादशी भगवान विष्णु जी को अति प्रिय है, इसलिए इस एकादशी का व्रत रखने से भगवान विष्णु और साथ में माता लक्ष्मी का आशीर्वाद प्राप्त होता है। इसे अन्नदा एकादशी के नाम से भी जाना जाता है। ऐसी मान्यता है कि जो भी लोग अजा एकादशी का व्रत रखते हुए रात्रि जागरण करते हैं तो उनके समस्त पाप कट जाते हैं और अंत में वे स्वर्ग लोक को प्राप्त होते हैं। इसके अलावा अजा एकादशी की कथा को सुनने मात्र से अश्वमेध यज्ञ का फल प्राप्त होता है। शास्त्रों में यह बताया गया है कि aja Ekadashi vrat के दिन उपवास रखने से भगवान विष्णु की विशेष कृपा प्राप्त होती है। साथ ही साधक की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसके साथ ही व्यक्ति को भूत प्रेत, गृह दोष इत्यादि के भय से मुक्ति मिलती है और मृत्यु के उपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अजा एकादशी के दिन प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व स्नान ध्यान करें। अब भगवान विष्णु के सामने घी का दीपक जलाकर फलों तथा फूलों से भक्ति पूर्वक पूजा करें। पूजा करने के बाद विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। दिन में निराहार रहकर एवं निर्जल व्रत का पालन करें। इस व्रत में रात्रि जागरण जरूर करें। द्वादशी तिथि के दिन प्रातःकाल ब्राह्मण को भोजन कराकर उन्हें दान दक्षिणा दें। द्वादशी तिथि को ब्राह्मण भोजन कराने के बाद उन्हें दान दक्षिणा देकर फिर भोजन स्वयं ग्रहण करें।
मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2024 में अजा एकादशी 29 अगस्त दिन गुरुवार को मनाई जाएगी। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 29 अगस्त 2024 को रात्रि एक बजकर उन्नीस मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त होगी 30 अगस्त 2024 को रात्रि एक बजकर सैंतीस मिनट पर। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 30 अगस्त को सुबह सात बजकर उनचास मिनट से लेकर सुबह आठ बजकर अट्ठारह मिनट तक रहेगा।